हेलो बच्चों, हम लोग हम लोग पिछले हफ्ते सात तारीख तक की हमारी वर्कशीट्स कंप्लीट हो गई थी, जिसमें हमने अपने चैप्टर को कंप्लीट कर लिया था। तो जो ये नेक्स्ट वीक है, दस तारीख की वर्कशीट ग्यारह, बारह, तेरह एंड फोर्टीन इनकी हम इकट्ठे कर लेते हैं और ताकि ये चैप्टर एक कॉन्टीन्यूटी में हो जाएगा और आप लोगों के लिए भी आसानी रहेगी, ठीक है? तो गूगल मीट क्लास पे आप सारे लोग प्लीज़ अटेंड करिए, जो बच्चे नहीं कर पा रहे हैं उन्हीं के लिए मैं वीडियो बना रही हूँ कि ताकि उनको जब उनके पास अवेलेबिलिटी ऑफ फ़ोन हो तो वो उसको देख सकें, क्योंकि कई बच्चों के पास जब मैं क्लास लेती हूँ उस वक्त या तो पापा फ़ोन लेके गए होते हैं या मम्मी लेके गई होती हैं। तो ये स्पेशल है उन बच्चों के लिए वीडियोस बन रही हैं जो कि भाई नहीं अटेंड कर पा रहे। I don't want कि आपकी एक भी क्लास मिस हो, ठीक है? स्टार्ट करते हैं। दस तारीख की ये worksheet है, जीव जनन कैसे करते हैं। एनसीईआरटी सामने रखेंगे तो और भी अच्छा लगेगा आपको, जैसे मैंने रखी हुई है। तो जीव जो है, हमें आपको मालूम है कि जो एक ज़िंदा व्यक्ति है या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, वो सारी चीज़ें मतलब उत्सर्जन करता है, पोषण करता है, श्वसन करता है, ये सारी जो प्रक्रियाएं हम लोग करते हैं, ठीक है। तो जनन भी उनका <clears throat> जनन भी एक ऐसा कार्य है जो कि जीवित लोग ही कर सकते हैं, ओके। तो अब हम लोग यहाँ पे सबसे पहले ये पढ़ेंगे कि आ, पहली चीज़ कि ये जनन इम्पॉर्टेंट क्यों है। किसी भी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए या संतति को आगे बढ़ाने के लिए जनन किया जाता है, ठीक है। और अब देखिए जैसे इसमें अमीबा की पिक्चर दी हुई है, अमीबा भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, एक ज़िंदा जीव है। इसमें आप देखिए <clears throat> कि केंद्रक है अमीबा का और इसकी जो डीएनए की प्रतिलिपि बनी है, उसके बाद केंद्रक का विभाजन हुआ है, फिर उसके बाद कोशिका का विभाजन हुआ है और फिर उसकी संतति कोशिका बनी है। ये जो है इंग्लिश में इसको फिजन कहते हैं, बाइनरी फिजन और मल्टीपल फिजन इसको कहा जाता है। और आप ये देख रहे हैं कि जो संतति अमीबा है वो बिल्कुल जनक की कॉपी की तरह है। मतलब जो अमीबा बना है वो जो अमीबा यहाँ पर बना है, मतलब जो एक ही से हुआ है, एक ही अमीबा से निकला है, वो एग्जैक्टली सेम है अपने पेरेंट की तरह, ठीक है। अच्छा, अब हम ये पढ़ेंगे कि डीएनए है क्या और क्या काम है उसका। तो डीएनए का जो फुल फॉर्म है वो है डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ये आनुवांशिक सामग्री है, मतलब ये एक, एक ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से एक कोशिका में गुण सूत्रों के रूप में मौजूद होती है, ठीक है, जिसकी वजह से आगे पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी जो हमारे कैरेक्टर्स जाते हैं, जो गुण जाते हैं, वो डीएनए की वजह से जाते हैं।
ये जो इस डीएनए में शरीर के डिज़ाइन, चयापचय गतिविधियों, सेलुलर उपकरण आदि के ब्लूप्रिंट सहित किसी जीव की सभी विशेषताओं के बारे में सभी जानकारी शामिल है। इसलिए यदि डीएनए बदलता है तो जानकारी भी बदल जाती है। कहने का मतलब यह है कि डीएनए में जितने भी हमारी बॉडी के ब्लूप्रिंट है, मतलब बॉडी की जो रेप्लिकेशन होगी, बॉडी का जो हमारे भी जो भी ये सेल्स हैं आगे जाके ये विभाजित होंगे, तो उनकी सबकी जानकारी, हमारे बॉडी के जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जितने भी फीचर्स हैं, वो डीएनए के अंदर शामिल होते हैं। अगर डीएनए बदल जाता है तो ये हमारी जानकारी भी बदल जाती है, ठीक है। जब कोई कोशिका विभाजित हो रही हो तो डीएनए की प्रतिलिपि बनाने के साथ साथ कोशिकीय उपकरण की नकल भी होनी चाहिए ताकि संतति कोशिकाएँ जीवित रह सकें। मतलब जब जब ये कोशिका विभाजित हो रही है तो डीएनए की प्रतिलिपि भी बन रही है, ठीक है। इसके अलावा डीएनए की प्रतिलिपि बनाना किसी भी अन्य जैव रासायनिक प्रक्रिया की तरह एकदम सटीक प्रक्रिया नहीं है। इस प्रकार भिन्नता का कारण बनता है। कहने का मतलब यह है कि जब एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, एक लैंगिक जनन होता है, तो ऐसा क्यों होता है कि भिन्नताएँ ज़्यादा होती हैं? ये भिन्नताएँ इसलिए ज़्यादा होती हैं क्योंकि डीएनए जो है वो अपनी कॉपी बनाता है। एक तो पेरेंट कॉपी होती है जो मतलब जनक से मिली होती है, एक वो उसकी प्रतिलिपि बना देता है। एक जैसे पेरेंट कॉपी होती है और एक जो है वो जनक कॉपी ऐसे हो जाता है। ये देखो, ये जनक की हो गई एक और एक जो है इसकी प्रतिलिपि हो गई। तो देखो ना, विभिन्नताएँ तो फिर ऑब्वियसली होंगी ही होंगी, ठीक है। तो अब हम जानते हैं कि प्रत्येक कोशिका अपनी आनुवांशिक सामग्री की नकल करते समय अलग अलग डिग्री में भिन्नता दिखाती है। यह विकासवाद विकासवाद का आधार है। मीन्स जब भी आनुवंशिकता होती है तो भिन्नता भी होती है। जब भी रिप्रोडक्शन होता है, जनन होता है, लैंगिक जनन होता है, तो भिन्नता होती ही होती है, ठीक है। अब यह है कि विविधता का महत्व क्या है। किसी जीव के आवास में उसके शरीर के डिज़ाइन और विशेषताओं को बनाए रखने के लिए डीएनए की प्रतिलिपि आवश्यक है, जो कि न केवल एक जीव के निर्वाह में मदद करती है बल्कि एक प्रजाति की स्थिरता को भी बनाए रखती है। बिल्ली का जो बच्चा है वो बिल्ली का ही होगा, जो डॉग का है वो पपी होगा और जो मनुष्य का है वो मनुष्य का होगा। ये कौन निर्धारित करता है? तो ये हमारे जो डीएनए है वही, उसके अंदर जो इन्फॉर्मेशन होती है वो ऐसी होती है कि हमारी सेम, जो हमारी सेम ही स्पीशीज़ होती है, मतलब सेम जाति बनती है। और हर बार जब कोई जीव प्रजनन करता है तो ये विविधताएँ आती हैं और ये विविधताएँ इसलिए आती हैं ताकि अनुकूलन हो सके। अनुकूलन मतलब आप एडजस्ट कर सको। एक ही विविधता जितनी आएगी उतनी हमारी अडेप्टेबिलिटी, उतना हमारा अनुकूलन बढ़ेगा।
ठीक है? जनक, जनन की परिभाषा क्या है? जनक के समान मूल लक्षणों वाले विद्यमान जीव से नए जीव के निर्माण की प्रक्रिया को जनन कहते हैं। जनन मतलब एक ही संतति की आगे पीढ़ी जब बढ़ती है तो उसको हम जनन कहते हैं। तो ये दो प्रकार का होता है, अलैंगिक जनन होता है और लैंगिक जनन होता है। पारिस्थितिक तंत्र में प्रत्येक जीव या प्रजाति की भूमिका होती है, इससे इसका निकेत या पारिस्थितिक निकेत कहा जाता है। पर्यावरणीय प्रभावों के कारण भूमिकाएँ बदलती रहती हैं। देखो, कोई भी जो एरिया है, कोई भी जैसे इकोसिस्टम है, जैसे कि सपोज़ हमारी पृथ्वी है, मतलब या फिर एक जंगल है, जंगल भी एक एक पारिस्थितिक तंत्र है। इसमें हर जीव की भूमिका होती है, पौधों की भी भूमिका होती है, मिट्टी की भी भूमिका होती है, जबकि वो जीवित नहीं है तब भी, ठीक है। और जो उसमें जीव रहते हैं, जो चलते हैं, शेर हो गया, बाकी जानवर हो गए, उन सब की अपनी अपनी जो है इम्पोर्टेंस होती है, ठीक है। अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन की बात करें तो अलैंगिक जनन वो होता है जिसमें केवल एक एक ही माता या पिता की आवश्यकता है, जैसे कि हमने अमीबा में देखा। इसमें युग्मक नहीं बनते हैं। युग्मक मतलब एक जाइगोट नहीं बनता है, एक टू एन कर, जैसे ये देखो ये एन है, ये एन है, जब इनका ये मिलेगा तो ये टू एन बनेगा, जिसको कि हम जाइगोट या युग्मनज कहेंगे। तो अलैंगिक जनन में युग्मक नहीं बनते हैं और इसमें जो गुण सूत्र होते हैं उनकी संख्या समान रहती है। लेकिन लैंगिक जनन ऐसे होते हैं जिसमें हमें दो माता पिता की आवश्यकता होती है, इसमें नर और मादा की आवश्यकता होती है और युग्मक निर्माण के समय इन गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है। मतलब जैसे कि अगर मादा है तो उसके तेईस क्रोमोसोम होंगे, नर के तेईस क्रोमोसोम होंगे, जब ये मिलेंगे तो ये 46 क्रोमोसोम वाला, 46 गुणसूत्रों वाला एक आगे बेबी बनाएँगे, जबकि अलैंगिक जनन में ऐसा कुछ नहीं होता। प्रजनन में डीएनए की नकल का क्या महत्व है? प्रजनन में डीएनए की नकल का ये महत्व है कि वो प्रतिलिपि बनाता है और प्रतिलिपि बनाने से ही भिन्नता और विविधता आती है। तो ये हमारा हो जाएगा। भिन्नता क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों महत्वपूर्ण है? तो भिन्नता इसलिए इम्पोर्टेंट है कि किसी भी जीव के आवास में ये अनुकूलन में भी मदद करती है और प्रजाति की स्थिरता को भी बनाए रखती है। तो पहला पॉइंट आ जाएगा कि प्रजाति की स्थिरता को बनाती है, दूसरा अनुकूलन के काम आती है। तीसरा क्वेश्चन है, सभी कोशिका अणुओं के निर्माण के लिए जिम्मेदार अणु का नाम बताइए, तो वो है डीएनए। और अलैंगिक और लैंगिक जनन में तीन डिफरेंस बताइए, तो ये हमारा आंसर नंबर आ गया फोर। ठीक है, तो अब हम लोग, ये थी worksheet नंबर 64 जो कि 10 तारीख की थी। अब हम इसी में आगे कंटिन्यू करेंगे ताकि आप लोगों को बार बार ब्रेक ना करना पड़े। तो ये 11 तारीख की आ जाएगी, 11 एक 2022 की। वही चैप्टर कंटिन्यूड है, जीव जनन कैसे करते हैं। तो इसमें आज हम डिटेल से जो पढ़ेंगे वो अलैंगिक जनन के बारे में पढ़ेंगे।
ऑल्दो हमने गूगल मीट क्लास में अच्छे से इसको पढ़ा है, लेकिन फिर भी आप इसको रिवाइज़ कर लीजिए और जिन लोगों ने नहीं अटेंड की क्लास तो वो अब आप ये सुन लीजिए। देखो, अलैंगिक जनन में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। पहला आता है विखंडन। विखंडन का मतलब ये होता है फिजन, जो मैंने अभी तुम्हें अमीबा में बताया। विखंडन दो प्रकार का होता है। अगर वो दो टुकड़ों में हो तो उसे द्विखंडन या बाइनरी फिशन कहते हैं, और अगर बहुत सारे टुकड़ों में हो तो उसको बहुखंडन या मल्टीपल फिजन कहते हैं। ठीक है। दूसरा आ जाता है मुकुलन। मुकुलन होता है हाइड्रा में, जिसमें एक छोटी सी एक कली सी निकल जाती है जिसको मुकुल कहते हैं, और वही नया ऑर्गेनिज्म जीव प्रोड्यूस कर देती है, तो इसलिए उसको हम मुकुलन कहते हैं। तीसरा तीसरा होता है पुनरुद्भवन। पुनरुद्भवन में क्या होता है कि कोई भी जैसे छिपकली की पूंछ है वो निकल जाती है तो वो वापस अपने आप को वापस उग जाती है उसकी, तो इसलिए उसको पुनरुद्भवन या इंग्लिश में रीजनरेट होना कहते हैं, इसलिए इसको रीजनरेशन कहा जाता है। फिर आता है खंडन। खंडन का मतलब होता है किसी चीज़ के टुकड़े होना, हर टुकड़ा का जो है वो अपना नया बना देना, तो ये इसमें भी आता है स्पायरोगायरा में। फिर आता है कायिक प्रवर्धन। कायिक प्रवर्धन ऐसे होता है जैसे कोई पत्ती नीचे गिरी और जैसे वो नीचे गिरी मिट्टी में उसे पूरा का पूरा पौधा उगा दिया, तो उसे कायिक प्रवर्धन कहते हैं। और फिर आता है बीजांड समासंग। बीजांड समासंग मतलब होता है कि छोटे छोटे जो स्पोर्स होते हैं, जैसे कि छोटे छोटे आपने देखे भी होंगे, फूलों में भी कई बार पीले रंग के होते हैं, जब ये ज़मीन पर गिरते हैं और नए पौधे का निर्माण करते हैं तो उसे बीजाणु समासंग कहते हैं। तो अब डिटेल में पढ़ेंगे। विखंडन दो या कई संतति कोशिकाओं में एक मूल कोशिका के टूटने की प्रक्रिया को विखंडन कहते हैं। इसे द्विखंडन और बहुखंडन में विभाजित किया जाता है। द्विखंडन एक मूल कोशिका का दो संतति कोशिकाओं में बदलना कहलाता है। और अब मतलब ये देखो ना, एक मूल कोशिका ये हो गई तो इसकी हमने दो संतति जो बना दी तो वो हो गया द्विखंडन, ठीक है। और बहुखंडन हो गया जैसे कि लेशमैनिया है, लेशमैनिया का जो है इसमें भी वैसे द्विखंडन है। द्विखंडन में क्या है कि अमीबा में ये ऐसे द्विखंडन हो रहा है और लेशमैनिया में ऐसे हो रहा है, तो ये दोनों ही द्विखंडन के उदाहरण हैं। बहुखंडन में आ जाते हैं प्लास्मोडियम। प्लास्मोडियम में क्या होता है कि आपको मालूम है, आपने नाम सुना होगा कि मलेरिया को फैलाने वाला जो मेन है ऑर्गेनिज्म वो प्लास्मोडियम होता है। ये क्या करता है, अपनी जो मूल कोशिका है उसके चारों तरफ एक पुट्टी सी बना लेता है, मतलब एक शेल सी बना लेता है, जिसमें नाभिक विभाजित होते रहते हैं, मतलब ये अंदर डिवीजन चलता रहता है, विभाजन चलता रहता है। और जब अनुकूल परिस्थिति आती है, मतलब जब उनका मौसम ठीक हो जाए या जब उनके रिप्रोड्यूस करने का टाइम आ जाए, तो ये संतति कोशाएँ कोशिकाएँ जो है वो फुल खुल जाती हैं और बहुखंडन हो जाता है, ठीक है।
फिर आती है मुकुलन की कहानी। मुकुलन मैंने आपको जैसे ही बताया कि जनक कोशिका के शरीर पर एक मुकुल के गठन की प्रक्रिया जो अंततः या तो अलग हो जाती है या मूल जीव से जुड़ी रहती है। देखो इसमें ये जुड़ी हुई है और कई बार ये अलग होके अपना बिल्कुल नया ऑर्गेनिज्म बना देती है। उदाहरण के लिए हाइड्रा में मुकुल जनक से अलग हो जाती है, जबकि यीस्ट में, यीस्ट आपको मालूम है जिसकी वजह से जेलीज वगैरह बनती हैं, केमिस्ट शॉप पे भी मिल जाती है ये। तो यीस्ट जो है वो क्या करती है, एक कोशिकाओं की कॉलोनी बना देती है बहुत सारी, तो वो भी मुकुलन में आ जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि दो जीवों के नाम बताइए जहाँ मुकुलन होता है, तो आप यीस्ट का नाम लेंगे और हाइड्रा का लेंगे। खंडन में जैसे मैंने आपको बताया कि क्या होता है, इस प्रक्रिया में शैवाल जैसे उदाहरण है, उसकी मूल कोशिका का तंतु कई टुकड़ों में बदल जाता है और हर टुकड़ा जो होता है उससे कई सारे तंतु बन जाते हैं। तो इसका उदाहरण हमारे पास आ गया स्पाइरोगायरा। तो ये हमारा इलेवेंथ इलेवेंथ जनवरी की worksheet थी। इसमें क्वेश्चंस हैं कि अमीबा लेशमैनिया में द्विखंडन किस प्रकार भिन्न है। तो मैंने आपको क्लास में भी बताया था कि अमीबा में जो है उसको ट्रांसवर्स फिजन कहते हैं, मतलब ये ऐसे हो रहा है, और लेशमैनिया में लॉन्गिट्यूडिनल ब्रेक हो रहा है, मतलब ये लंबाई में हो रहा है। ठीक है, तो मेन डिफरेंस ही यही है। आप डायग्राम भी बना सकते हैं समझाने के लिए। क्या स्पाइरोगैरा का एक तंतु एक तंतु कोशिका से पूरा तंतु बना सकता है? हाँ जी, बना सकता है बिल्कुल। और इन्होंने पहले ही बोला कि प्रत्येक टुकड़े से कई तंतु बनते हैं। तो यीस्ट की एक कॉलोनी क्या है? यीस्ट की कॉलोनी यही है कि जब बहुत सारी आ, हम जैसे हाइड्रा में मुकुल जनक से अलग हो जाता है ना, तो यीस्ट में पूरी की पूरी पूरा का पूरा कॉलोनी बन जाती है और आ, उसको हम लोग यीस्ट की एक कॉलोनी कहते हैं, जिसमें वो बार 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 क्या करती है, उसके डिवाइड जब करती है, विभाजित करती है, तो पूरी की पूरी एक उस पर कॉलोनी बन जाती है। फिर है प्लास्मोडियम में पुट्टी पुट्टी का क्या महत्व है? तो प्लास्मोडियम में पुट्टी का ये महत्व है कि जब परिस्थितियाँ अनुकूल नहीं होती तो फिर वो क्या करती हैं, उनको प्रोटेक्ट करके रखती हैं, संभाल के रखती हैं, और जब वापस अनुकूल परिस्थिति आ जाती है तो फिर ये आ, क्या करती हैं, संतति कोशिकाओं को में छूट जाती है, खुल जाती है। ठीक है, तो ये थी हमारी worksheet नंबर 65 जो 11 तारीख की थी। अब इसी चैप्टर को आगे बारह तारीख का करेंगे कि बारह एक तारीख को, बारह एक दो हज़ार बाईस को जो आई थी, जीव जनन कैसे करते हैं। इसमें दो रह गए थे अलैंगिक जनन, तीन रह गए थे, एक पुनरुद्भवन रह गया था जो मैंने बताया था कि क्या होता है कि कुछ कोशिकाएं ऐसी होती हैं जैसे हाइड्रा हो गया, प्लेनेरिया हो गया, उसमें अगर उसके जैसे ये है इसके टुकड़े कर दिए जाए तो हर टुकड़ा अपना एक पूरा का पूरा ऑर्गेनिज्म बना देगा, पुनरुद्भवन कर देगा, रीजनरेट कर देगा उसको। सिर जो है वो पूरा का पूरा एक नया ऑर्गेनिज्म बना देगा, जो बीच का पार्ट है वो भी बना देगा, और जो धड़ का पार्ट है वो भी एक पूरा ऑर्गेनिज्म, पूरा जीव बना देगा। तो इसको कहते हैं प्लेनेरिया में पुनरुद्भवन। फिर उसके बाद बीजाणु समासंग, जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो है ये बहु बहुकोशिकीय जीव होते हैं और इनमें धागे जैसी संरचनाएं होती हैं।
और प्ररेक उसमें धागे जैसे संरचनाएँ होती हैं, जैसे कि क्षैतिज स्टोलोनिफ्रस हाइफे, जड़ जैसे राइजोडो, राइजो, राइजोइडल, एक तो हिंदी में इन्होंने लिखा था ना, राइजोइडल होता है वैसे राइजोइडल होता है, राइजोइडल हाइफी, हाइफी कहते हैं इसको, और लंबवत कवक तंतु जिसके सिर पर एक बल्ब जैसी बीजाणुधानी होती है। ये देखो यहाँ पर ये बना हुआ है राइजोपस में बीजाणु समासंग, इसमें ये बीजाणुधानी दिखाई गई है, ये कवक तंतु हैं जो दिखाए गए हैं। और ये देखो तीन जो इसके पार्ट्स हैं, एक तो ये राइज, ये जो राइजोइडल है इसको जड़ वाला भाग कहा जाता है, ये स्टेम वाला जो पार्ट है उसे कवक तंतु कहा जाता है, और जहाँ पर स्पोर होते हैं, बीजाणु होते हैं, उनको बीजाणुधानी कहा जाता है। ये जो बीजाणु घानी है उसी से जो बीजाणु निकलते हैं और उससे ही नए ऑर्गेनिज्म का, नए जीव का निर्माण होता है। ठीक है, तो ये आ जाएगा कि जो परिपक्व होने पर आसपास के वातावरण में हज़ारों बीजाणु छोड़ जाते हैं और ये बीजाणु फफूंद फैलाने के लिए नम भोजन पर बस जाते हैं। आपने देखा भी होगा कि मैंने क्लास में भी बताया था कि ब्रेड के ऊपर भी अगर आप उसको बाहर छोड़ दो गीला करके तो उसमें कुछ तंतु से आ जाते हैं, तो उसको ब्रेड मोल्ड राइसोपस कहा जाता है। ठीक है, कायिक प्रवर्धन में मैंने जैसे बताया कि किसी भी पौधे की जैसे जड़ हो गया, तना हो गया, पत्तियाँ हो गई, तो उसमें पूरे पौधे का ही विकास हो जाता है। जैसे मैंने ब्रायोफाइलम का एग्जाम्पल दिया कि इसकी जो पत्तियाँ हैं ये क्या होती हैं, जैसे ये नीचे गिरती हैं तो यही नई पौधे का निर्माण कर देती हैं। अच्छा, अब ये है कि पादपों में लैंगिक जनन, अब पौधों में क्या लैंगिक जनन भी होता है? तो इस प्रक्रिया में युग्मकों के निर्माण की आवश्यकता होती है जिसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, और जब ये युग्मक एक साथ मिलकर एक युग्मनज बनाते हैं तो पूर, जो पूरे जीव का निर्माण करते हैं तो द्वि द्विगुणित संख्या मतलब जोड़ों में गुणसूत्र बहाल हो जाती है। इसमें भी ऐसा ही होता है पादपों में कि उसमें नर और मादा दो होते हैं। नर जो होता है वो अभी आपको पूरा प्रोसेस समझाती हूँ मैं उसका। पहले हम उसकी ये समझ लें कि इसका महत्व क्या है। यौन प्रजनन युग्मकों के माध्यम से होता है जो आनुवांशिक सामग्री के आदान प्रदान से बनते हैं। यह भिन्नता का कारण होता है और जो एक प्रजाति के लिए अपने परिवेश के अनुकूल होने के लिए आवश्यक है। इसके अलावा इसका कारण है यह हमारे चारों ओर विशाल जैव विविधता और विकास का आधार है। कहने का मतलब है कि लैंगिक जनन जो है इम्पॉर्टेंट क्यों है। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि इसमें विविधता होती है और भिन्नता होती है, तो इसकी वजह से यौन प्रजनन युग्मकों के माध्यम से ये होता है और इसमें नर की भी ज़रूरत होती है और मादा की। तो उसको पढ़ते हैं। एक फूल में चार चक्र होते हैं। एक फूल की अगर बात करें तो उसमें चार चक्र होते हैं, जैसे बाह्यदल, ये बाह्यदल जो है ये बना हुआ है, ये देखो ये बाह्यदल है, जो ग्रीन ग्रीन पत्तियां हैं इसकी ये बाह्यदल में आती हैं। पंखुड़ियाँ आ जाती हैं फिर इसमें, ये देख रहे हो आप पंखुड़ियाँ आ गई। पुंकेसर आ जाता है इसमें, तो ये पुंकेसर हो गया। और स्त्री केसर आ जाता है ये वाला सारा, तो ये हमारा स्त्री केसर हो गया। तो ये चार पार्ट्स हो गए मेन।
तो फूल जो है वो एक लिंगी कहलाता है। अगर नर या मादा अंग होते हैं उसमें, पपीता, तरबूज या उभयलिंगी कहलाता है, जिसमें कि पुंकेसर और स्त्रीकेसर दोनों होते हैं, जैसे कि हिबिस्कस और सरसों में होते हैं। ये जो पौधा है ये हिबिस्कस का है, इसमें दोनों पार्ट्स हैं, तो इसकी वजह से हम इसको उभयलिंगी कहेंगे, ठीक है। बाएँ दल जो है उसका कार्य क्या होता है? जब वो झड़ ही जाता है तो उसका क्या कार्य होता है? बाएँ दल फूल की कली अवस्था में रक्षा करते हैं और पंखुड़ियाँ जो है वो वाहकों को आकर्षित करती हैं। बाद में सिर्फ ये पार्ट जो है वो इम्पोर्टेंट रह जाता है क्योंकि इसी से बीजों का निर्माण होता है। लेकिन ये जो पंखुड़ियाँ हैं इनका काम अट्रैक्ट करना होता है। अगर अट्रैक्शन ही नहीं होगी तो फिर फ्यूजन निषेचन कैसे होगा, और निषेचन नहीं होगा तो फिर बीज का या फूल का या आगे पौधे का कैसे निर्माण होगा। इसके अलावा फूलों में आकर्षित करने के लिए आपको मालूम है सुगंध भी होती है और मकरंद भी होता है, जिसमें कि वो जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो उसको पीती हैं, उसका रस पीती हैं, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे पुंकेसर क्या है। पुंकेसर जो है वो नर का पार्ट है, जिसमें मैंने आपको क्लास में भी बताया था कि दो चीज़ें होती हैं जिसको कि परागकोश कहते हैं और पुतंतु कहते हैं। परागकोश का मतलब होता है कि उसके ऊपर जो है पॉलन ग्रेन्स हैं और ये इसकी जो डंडी है उसको इंग्लिश में फिलामेंट कहा जाता है, जो परिपक्व होने पर वातावरण में पीले रंग के परागण छोड़ते हैं। मतलब यहाँ पे जो ये परागण छोड़ते छोड़ते हैं वो कौन से होते हैं? पीले रंग के होते हैं। स्त्री केसर मेन पार्ट है जिसमें कि जिसमें निषेचन होता है। ये फूल के केंद्र में मौजूद मौजूद होता है और मादा प्रजनन अंग होता है। इसके तीन भाग होते हैं, क्लास में भी मैंने बताया था, वर्तित वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। तो जो निचला भाग है इसमें जिसमें अंडाशय होता है, ये इसमें अंडाणुओं में मादा मादा युग्मक होते हैं, मतलब इसमें बीजांड होते हैं, स्मॉल एग्स होते हैं। मध्य भाग जो होता है वो वर्तिका होता है और सबसे ऊपर जो होता है वो वर्तिकाग्र जो होता है वो चिपचिपा होता है। वो क्या करता है, वो यहाँ जो परागकण आते हैं वो सीधा यहाँ पर अंदर यहीं से घुसते हैं। तो मेन वर्तिकाग्र का काम होता है पॉलन ग्रेन्स को या परागकोश को चिपकाना। शीर्ष पर चिपचिप चिपचिपा जो वर्तिकाग्र होता है परागकणों द्वारा निर्मित नर बीज कोशिका डिप्लॉयड युग्मनज का निर्माण करती है। जब यहाँ पे निषेचन होता है जाके तो डिप्लॉयड मतलब टू एन, जैसे एन और एन मिलाकर टू एन डिप्लॉयड उसको कहते हैं, युग्मनज का निर्माण करता है। युग्मनज मतलब आप बेबी प्लांट कह सकते हो। आ, करने के लिए बीजांड में मौजूद मादा युग्मक के साथ मिल जाता है। तो यहाँ पर मादा युग्मक के साथ ये मिल जाता है, जो कि एक फिर भ्रूण में विकसित होता है और नया पौधा बना देता है, ठीक है। अब इसमें उन्होंने पूछा गया है कि कुछ पौधों में सुगंध और मकरंद क्यों होता है, तो हमने पहले ही पढ़ा कि अट्रैक्ट करने के लिए होता है, आकर्षित करने के लिए होता है। कायिक प्रवर्धन के दो लाभ और दो हानियाँ बताइए। कायिक परिवर्धन के दो लाभ तो ये हैं कि एक तो जो पौधा आगे उग रहा है वो एग्जैक्टली जनक पौधे जितना होगा, ठीक है, और दूसरा इसमें बीज पैदा नहीं होते। और हानि भी यही है कि भाई वो बिल्कुल जनक पौधे जैसा होता है और उसमें विभिन्नताएँ कम होती हैं, ठीक है। तो ये आप लिखेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है वैसे आंसर नंबर टू। फिर है बंद डिब्बे में डिब्बे में फंगस कैसे बढ़ता है? बंद डब्बे में फंगस कैसे बढ़ेगा? जब उसमें ह्यूमिडिटी होगी, मतलब आर्द्रता होगी, लाइक मतलब पानी का कंटेंट ज़्यादा होगा, हवा में जैसे मॉइस्चर होता है, आर्द्रता होती है, तो उसकी वजह से जो बंद डब्बे में जो फंगस बढ़ता है वो इसी वजह से बढ़ता है क्योंकि वो आ, उसके अंदर जो आर्द्रता होती है उसकी वजह से जो कवर जो फंगस होती है वो धीरे धीरे करके अपने आप को डेवलप कर देती है। और वैसे भी हम लोगों ने यही पढ़ा है कि जो आ, ये हमारी जो उस पर स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं, जो उसमें फंगस के धागे प्रेजेंट होते हैं, जब उसमें अनुकूल परिस्थितियाँ आ जाती हैं तो फिर वो फट जाते हैं और नए कवक का, नए फंगस का निर्माण करते हैं। तो इस तरह से ये बढ़ता है। ये आपकी बारह तारीख की थी वर्कशीट, अब हमारी आ जाएगी तेरह तारीख की। तेरह तारीख की जो वर्कशीट है उस पर हम लोगों का यही प्लांट का कंटिन्यू रहेगा। इस पर हम लोगों ने पढ़ा कि जीव जनन कैसे करते हैं, चैप्टर वही है कि मतलब ये जो परा ये हो रहा है, प्रजनन हो रहा है पौधों में, वो कैसे हो रहा है। एक्चुअली जो हम लोगों ने पढ़ा कि परागकण है, अब ये देखो परागकण यहाँ पर आ गए हैं, ये है वर्तिकाग्र, ये है वर्तिका और ये है अंडाशय। अब ये प्रोसेस है क्या वो हम पढ़ेंगे। तो इसमें क्या करते हैं, जो परागकण होते हैं वो एक नली सी बना लेते हैं, ठीक है, और वो जो नली नली होती है उसको हम क्या कहते हैं, पराग नली। क्या कहते हैं, पराग नली। ये परागकण आ गए, ये वर्तिकाग्र से आके चिपक गए, ठीक है, ये नर युग्मक हो गया, ये जो आ रहा है परागकण से, इसने एक पराग नली बना ली और वो नली सीधी कहाँ गई, अंडाशय में, मतलब मादा के युग्मक में, ठीक है। तो ये हम परागकणों को परागण द्वारा प्रक्रिया द्वारा परागण नामक प्रक्रिया द्वारा पुंकेसर से वर्तिकाग्र में स्थानांतरित किया जाता है। अगर ये एक ही पौधे में हो रहा हो, एक ही पौधे में ये प्रोसेस हो रहा हो तो उसको हम स्वपरागण कहते हैं, जैसे मैंने आपको क्लास में बताया। या अगर किसी भिन्न पौधे पे हो रहा हो तो उसे परपरागण कहते हैं, ठीक है। और ये करता कौन है, आपने खुद ही देखा होगा कि कभी हम चल रहे होते हैं तो धक्का दे देते हैं, प्लांट को धक्का आ गया तो उस वक्त उसके कुछ परागण नीचे किसी वर्तिकाग्र में चले गए तो प्रजनन हो ही जाएगा। बाकी वायु, हवा, पानी तो है ही है, ठीक है। तो जब एक परागण एक उपयुक्त वर्तिकाग्र तक पहुंचता है तो ये परागनली बन जाती है, जिसके माध्यम से दो नर युग्मक बीजांड तक पहुंचते हैं। तो यहाँ पे दो नर युग्मक पहुंचते हैं, ठीक है, यहाँ पर बीजांड तक, जैसे मैंने आपको बताया, निषेचन हो जाता है और उसके बाद भ्रूण बन जाता है। जो बीजांड है वो एक बीज में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। तो मतलब बीज कहाँ से बना, बीजांड से बना, और वो जो बीज है वो उगने से पहले मतलब पौधा बनने से पहले सुप्त अवस्था में चला जाता है। और जो अंडाशय होता है, उस दिन भी मैंने बताया था, वो फल के रूप में बन जाता है, ठीक है। बाकी जो पंखुड़ियाँ हैं, बायदल है, पुंकेसर है, वो सब सिकुड़ कर गिर जाते हैं। लास्ट में क्या रहता है, बीज रहता है, जिसमें भविष्य का पौधा होता है या उसको भ्रूण भी कहते हैं, जो अंकुरण नामक प्रक्रिया द्वारा अनुकूल परिस्थितियों में अंकुर के रूप में विकसित होता है। कहते हैं ना, अंकुर फूट गया मतलब पौधा बन गया, उसके पत्ते आ गए। तो बीजों में बीज पत्रों के रूप में संग्रहित भोजन होता है। बीजों में भोजन भी होता है भाई, जो बेबी प्लांट को चाहिए होता है खाने के लिए। और इसी वजह से जो बीज होते हैं वो दो में डिवाइड होते हैं, जिसको एक बीज पत्र कहते हैं और द्विबीजपत्री कहते हैं। मैंने आपको बताया भी था उस दिन कि एक बीजपत्री में जैसे वीट आ जाता है, गेहूँ आ जाता है, और द्विबीजपत्री में जैसे राजमा आ गए, छोले आ गए, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं, ठीक है। अब यह है कि भाई मानव में भी प्रजनन होता है, जैसे कि पौधों में होता है तो मानव में भी होता है। ये मैंने आपको बताया भी था कि जो मनुष्य है वो उनमें जो नर है उसमें एंड्रोजन का जो उत्पादन होता है और मादा जो होती है उसके अंदर अंदर जो होता है एस्ट्रोजन का ज़्यादा और प्रोजेस्ट्रॉन का निर्माण होता है। जो नर है उसके अंदर पर्टिकुलरली जो हार्मोन होता है उसको टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है, जिसकी वजह से उनके अंदर नर के अंदर चेंजेस आते हैं, जैसे आवाज़ का भारीपन आना या कंधों का चौड़ा होना। और इसी तरह महिलाओं में जो हार्मोन्स होते हैं जिसको प्रोजेस्ट्रॉन वगैरह कहते हैं, उसकी वजह से महिलाओं के भी अलग अलग लक्षण हमारे सामने आते हैं, जैसे स्तन ग्रंथियों का विकास होना, मासिक धर्म होना, ठीक है। नर और मादा युग्मक उत्पादन यौवन के दौरान संबंधित प्रजनन अंगों से शुरू होता है और ये इनके जो प्रजनन अंग हैं, नर का वृषण होता है और जो मादा है उसका अंडाशय होता है। मादा को हम इस साइन से देखते हैं और नर को हम इस साइन से देखते हैं, ठीक है। फिर है कि नर की प्रजनन आयु के दौरान जो उसके जीवन काल तक रहता है, शुक्राणु या पुरुष युग्मक उत्पन्न होते हैं, मतलब जो नर के स्पर्म्स होते हैं वो थ्रू आउट लाइफ रहते हैं। हालांकि महिलाओं में जो मासिक धर्म चक्र या मनार्च शुरू होता है तो इस वक्त पता चलता है कि उसके जो है वो डिम का उत्पादन स्टार्ट हो गया है। और जो एक फ़ीमेल है उसकी 45 से 50 आयु तक आ, मासिक धर्म होता है, डिम का निर्माण होता है, उसके बाद वो बंद हो जाता है और जब वो बंद हो जाता है तो उसे रजोनिवृत्ति कहते हैं, ठीक है। यह अब हम लोग कर चुके हैं अच्छे से, लेकिन रिवीजन के लिए ये बात ध्यान रखना कि ये छोटे छोटे जो पॉइंट्स हैं रजोनिवृत्ति और ये जो है मानव में प्रजनन, ये पूरा का पूरा पैराग्राफ अच्छी तरह से आप एक बार पढ़ लेना और जो कोई चीज़ समझ ना आए तो दोबारा भी पूछ लेना। अब है मानव नर और मादा के गौण यौन लक्षण क्या हैं, तो आपको मैंने बताया ही था कि मानव के जो है मतलब पुरुष के लक्षण अलग हैं, महिलाओं में मासिक धर्म हो जाता है, ये सारा आपने लिखना है यहाँ पे, ठीक है। दूसरा है परागणक क्या करते हैं, परागणक क्या करते हैं, वो वर्तिकाग्र तक पहुँचते हैं और कहाँ तक जाते हैं, बीजांड तक जाते हैं, तो वही लिखना है आपने।
क्या स्वपरागण के लिए भी परागणक आवश्यक है? बिल्कुल आवश्यक है, क्योंकि स्वपरागण के लिए और परपरागण के लिए दोनों के लिए परागणक होना ज़रूरी है, मतलब पराग कणों का बीजांड तक आना ज़रूरी है। फिर आपका क्वेश्चन है, एक पौधे में निषेचित स्त्री केसर का नामांकित रेखा रेखा चित्र खींचिए। तो इस स्त्री केसर का हम लोगों ने लास्ट worksheet में जो करा था, जिसमें कि ये वर्तिकाग्र, इसमें भी है वैसे तो ये वाला भी है, फिर वर्तिका और फिर ये हमारा आ जाएगा बीजांड और मादा युग्मक अंडाशय, ये वाला डायग्राम आप इसमें बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारी worksheet आएगी worksheet नंबर 68 जो कि 14 जनवरी की आई थी। इसमें हम लोगों ने दो चीज़ें करनी है, एक तो करना है पुरुष प्रजनन तंत्र और एक करना है मादा प्रजनन प्रणाली। पुरुष प्रजनन तंत्र अगर हम पढ़ेंगे तो उस दिन भी हम लोगों ने पढ़ा था, इसमें मेन जो होता है इसमें वृषण होते हैं जो पेयर्स में होते हैं, और इसमें मैंने आपको ये भी बताया था कि इनको दो तीन तापमान कम की आवश्यकता होती है, इसकी वजह क्योंकि इनके अंदर शुक्राणु का निर्माण होता है, इसकी वजह से ये उदर गुहा के बाहर होते हैं। ये क्या होते हैं, मतलब शरीर से थोड़े बाहर की तरफ होते हैं, और ये जो शुक्राणु का निर्माण जो होता है इन्हीं वृषण में होता है, ठीक है। तो उसके बाद जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वृषण टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन स्रावित करते हैं, जो उस दिन मैंने पूछा भी था क्लास में, जो शुक्राणु तो उत्पन्न करते ही हैं, साथ साथ यौन लक्षणों के भी जिम्मेदार होते हैं, जैसे कंधों का चौड़ा होना, भारी आवाज़ होना, हाइट एकदम से लंबी हो जाना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सारी टेस्टोस्टेरोन के वजह से होती हैं। खैर हाइट टेस्टोस्टेरोन की वजह से नहीं होती है, ये बात ध्यान रखना, वो ग्रोथ हार्मोन की वजह से होती है, लेकिन मतलब जो बाकी के चेंजेस आते हैं वो टेस्टोस्टेरोन की वजह से होते हैं। अब आप यहाँ देखेंगे कि शुक्राणु जो हैं वो शुक्रवाहिनी के माध्यम से वितरित होते हैं, मतलब यहाँ टेस्टिस में शुक्राणु प्रोड्यूस हो रहे हैं और वो शुक्रवाहिनी के थ्रू जो है वो जा रहे हैं, और वो कहाँ तक आ रहे हैं, जो वो वहाँ आ रहे हैं यहाँ पर, जिसको शिशन कहते हैं, उस साइड पे आ जाते हैं, ठीक है ना। तो ये तीन ग्रंथियों वीर्यपुटिका, शुक्राशय, प्रोस्टेट और काउपर से स्राव प्राप्त करता है। मतलब ये जो हमारे जो यहाँ पर शुक्राणु आते हैं, उसके अलावा जो तीन ग्रंथियां हैं, ये ग्रंथियां जो हैं ये यहाँ पर फाइनली यहाँ पर आ जाती हैं और उन्हें पोषण भी प्रदान करती हैं, ठीक है। प्रत्येक शुक्राणु, क्योंकि शुक्राणु को जो है उसको मूवमेंट चाहिए होती है, चलना, उसको भागना होता है, तो इसलिए शुक्राणु की पूंछ होती है जो उसे तैरने में मदद करती है, और उसके अंदर एक ऐसा भी क्षेत्र होता है जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं ताकि वो उसको एनर्जी देते हैं तैरने के लिए, ठीक है। शुक्राणुओं को इस द्रव को वीर्य भी कहा जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि आ, ये जो मूत्राशय से आने वाली ट्यूब जो है उसके साथ ही जो शुक्रवाहिनी जुड़ जाती है। ये मैंने आपको उस दिन भी बताया था कि मतलब ये सारी की सारी जो ट्यूब्स हैं वो सब इसके साथ ही अटैच हो जाती हैं और ये फाइनली यहाँ पर जाती हैं। तो इसलिए जो नर है उसके अंदर मूत्र मार्ग और वीर्य मार्ग एक ही होता है, ठीक है ना।
ये लिखा ना, मूत्र मार्ग शुक्राणु और मूत्र दोनों के लिए सामान्य मार्ग है। प्रत्येक वृषण प्रतिदिन लाखों शुक्राणुओं का उत्पादन करता है। ठीक? अच्छा अब हम मादा प्रजनन प्रणाली की बात करें तो मादा जनन कोशिकाएँ या अंडे कुछ हार्मोन जैसे कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन की वजह से होते हैं, यही हमने पढ़ा था पिछली क्लास में, पिछले worksheet में। जब एक मादा का जन्म होता है तो अंडाशय में बहुत से अपरिपक्व अंडे होते हैं, जिनमें से लगभग बीस हज़ार यौवन तक पहुँचने से पहले ही पतित हो जाते हैं मतलब ट्वेंटी थाउज़ेंड जो है पहले ही गिर जाते हैं। यौवन की शुरुआत में दोनों में से कोई भी अंडाशय प्रत्येक 28 दिनों के चक्र में एक परिपक्व अंडा फेलोपियन ट्यूब या डिम वाहिनी को छोड़ना शुरू कर देता है। ये आपने देखो, ये अंड वाहिनी है, जिसको कि फेलोपियन ट्यूब भी कहा गया है। यहाँ पे अंडाशय है, जहाँ से कि अंडे जो हैं वो मतलब निकलते हैं। अब एक अपरिपक्व अंडा जो है वो हमेशा छोड़ना शुरू कर देता है। डिम वाहिनी या फिर फेलोपियन ट्यूब एक लोचदार बैग जैसी संरचना में एकजुट हो जाता है, जिसे कि गर्भाशय कहते हैं। इसको हम गर्भाशय कहते हैं। मतलब सबसे पहले हमारी फेलोपियन ट्यूब्स आती हैं। ये फेलोपियन ट्यूब से फिर ये एग्स निकलते हैं और यहाँ पे जाके ये इम्प्लांट हो जाते हैं भ्रूण के रूप में, ठीक है? तो इसे गर्भाशय के रूप में जाना जाता है, जो पेशीय ग्रीवा के माध्यम से योनि से खुलता है। लास्ट में यहाँ पर क्या आ जाती है? योनि आ जाती है। संभोग के दौरान मतलब ड्यूरिंग सेक्स, शुक्राणु क्या करते हैं? योनि मार्ग में प्रवेश करते हैं। शुक्राणु जो है वो योनि मार्ग में प्रवेश करते हैं और डिम्ब वाहिनी तक पहुँचने के लिए ऊपर की ओर यात्रा करते हैं, मतलब ये यहाँ की यात्रा करते हैं। यदि शुक्राणु अंडाणु को निषेचित कर देते हैं, यहाँ पे जो एग्स होते हैं उसको उन्होंने अगर निषेचित कर दिया तो एक बेबी युग्मनज मतलब जाइगोट, जिसको कि इंग्लिश में जाइगोट और आप उसको मतलब बेबी, एक वेरी वेरी स्मॉल बेबी कह सकते हो, वैसे बेबी भी नहीं कह सकते, जाइगोट ही कहते हैं और युग्मनज कहते हैं, जो दोनों के मिलन से होता है, निषेचन से होता है। तो जो डिम वाहिनी के माध्यम से चलता हुआ ब्लास्टुला नामक एक गेंद जैसी संरचना बना देता है। ये जो युग्मनज है वो क्या बना देता है, एक गेंद जैसी संरचना बना देता है। और यह ब्लास्टुला जो है वो बाद में भ्रूण बना देता है, जो कि गर्भाशय की परत में स्थापित हो जाता है, जिसको हम प्रेगनेंसी या गर्भावस्था कहते हैं, ठीक है। तो यह भ्रूण गर्भाशय की दीवार से प्लेसेंटा नामक डिस्क के आकार के ऊतक के माध्यम से माँ के रक्त से पोषण प्राप्त करता है। और जो ये भ्रूण है ये कहाँ से न्यूट्रिशन लेता है अपना, प्लेसेंटा से लेता है, और जो पोषण भी लेता है और जो ये उत्सर्जन करना होता है अपशिष्ट पदार्थों का, वो भी प्लेसेंटा के थ्रू होता है, ठीक है। तो ये हमारी थी आ, ये इसकी worksheet. इसके क्वेश्चन आंसर्स में नर युग्मक भारी मात्रा में क्यों पैदा करते हैं? आ, क्योंकि बहुत सारे जो स्पर्म्स हैं, बहुत सारे जो शुक्राणु हैं वो एंटर करते हैं जब फीमेल में, तो वो उसमें काफ़ी जो है वो ट्रैवलिंग के दौरान तैरान तैरने के टाइम पर ही काफ़ी जो है वो डेड हो जाते हैं। इसकी वजह से बहुत सारे भारी मात्रा में उत्पन्न होते हैं। ये मैंने आपको उस दिन भी बताया था।
और आवृत बीजी में निम्न के अनुरूप अंगों को लिखिए। शुक्राणु। शुक्राणु के अंग कौन है? शुक्राणु वृषण से निकलते हैं। जो वृषण है वो उदर गुहा में प्रेजेंट होते हैं। अंडाशय जो है वो फेलोपियन ट्यूब्स में होते हैं और जो डिम्ब है डिम्ब वाहिनी में होता है। ठीक है, तो ये आप लिखेंगे। प्लेसेंटा के क्या कार्य हैं? तो वो मैंने आपको दोनों ही बता दिए हैं कि उत्सर्जन भी और पोषण भी। तो ये हमारी सारी वर्कशीट्स हो गई। आ, मतलब दस से लेकर जो फोर्टीन तक पेंडिंग थी, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, वो हो गई। और आप इनकी रिवीजन कर लीजिए और जिन बच्चों ने क्लासेस अटेंड नहीं करी है आप उनको अच्छे से समझ लीजिए। कोई क्वेश्चन हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो I am always there. Take care, bye bye.